नमस्कार साथियों, डॉर्टर रुमंग खरना हुमियोपेथिक क्लिनिक के इस प्रोग्राम में एक बार फिर आपका स्वागत है साथियों, आज हम बात करेंगे उस मर्ज की, कि जो मर्ज एक उमर आने के बाद हमारे बहुत से बुजूर लोगों को और यंग लोगों को भी सब कुछ ठीक होते हुए भी उनके जीवन को मुश्किल कर देता है हम बात करेंगे पार्किंसन्स डिजीज के बारे में आज के वक्त में साथियों, पार्किंसन्स डिजीज बहुत कॉमन बीमारी हो रही है हमारे क्लिनिक पे तमाम लोग आते हैं, हम देखते हैं कि पार्किंसन्स की तितेजी से फैल लाए और इसमें एक सोच वाली बात है कि शुरू में पता नहीं लगता शुरू में ये मर्ज आपको बता नहीं लगता अगर आपको जानकारी ना हो तो आज हम आपको बताएंगे पार्किंसन्स डिजीज के बारे में इसके सिंटम्स के बारे में जो कि यदि आप जल्दी पहचान लेंगे तो अपना जल्दी इलाज कर लेंगे और बताएंगे इसकी 10 कारगर होमियोपेथिक दवाएं जो अगर आपके घर में किसी को पार्किंसन्स हो गया है आपके आसपास किसी को पार्किंसन्स हो गया है सुसाइटी में तो इन दवाओं को आप उनको जानकारी दे के उनकी मदद कर सकते हैं पार्किंसन्स डिजीज का साथियों सबसे बड़ा एक्जाम्पिल आप भी जानते हैं, हम भी जानते हैं, मुझा सबसे मशूर एक्जाम्पिल कह सकते हैं मुहमद अली साहब हैं, मुहमद अली वो जो बॉक्सर थे और कहा जा सकता है कि इतिहास के सबसे ज़्यादा अच्छी बॉक्सिंग करने वाले फाइटर थे, उनको 42 साल की उमर में पार्किंसन्स हुआ था, अब इसके तमाम थेयोरी हैं कि उनको पार्किंसन्स क्यों गवा, कुछ लोग कहते हैं कि फाइट में उनको चोड बहुत जादा सर पे लगी तो उनको पार्किंसन्स हो गया, कुछ लो है जिसमें कि आपके नियूरांस डीजनरेट होने लगते हैं, यहां मर्ज जैसा कि हमने कहा कि धीरे धीरे बढ़ता है और इसके शुरू के सिंटम आपको अन्नोटिस चले जाते हैं, इसकी शुरुवास जादा तर होती है कि जब आपके चलते वकत हाथ हाथ हिलाना बन कर देते हैं, आप चल लाएं और आपके हाथ नहीं हिल लाएं हैं, यहां एक इंडिकेशन होता है पार्किंसन्स का, दूसरा इंडिकेशन होता है कि आपकी जो आवाज है, वो धीमी हो जाती है, कहते हैं कि कभी कड़क वाइस हुआ करती थी और अब धीमी हो गई, तो यह दो सिम्टम होते हैं जो अन्नोटिस चले जाते हैं और आप पार्किंसन्स का शिकार हो जाते हैं, इसमें आपके जो मूवमेंट्स हैं, वो हो जाते हैं, आपके मुसल्स में स्टिफनेस आ जाती हैं, तमाम बाते हो जाती हैं, लेकिन साथियों पार्किंसन्स होमियोपैथी में curable भी है और homeopathy में इसको आप रोख सकते हैं रोख क्याप cure की तरफ भी बढ़ सकते हैं तो तमाम कारगर homeopathic दवाएं हैं अब साथियों जाल लेतें इसके symptoms के विशह में इसका सबसे important symptom जो है वह जो हमने आपको बताया कि आपके आपके शरीर का आधा पार्ट या आपका हाथ यहां जो है वो वर्क करना कम कर देता है जब इसे स्लो वर्क हो जाता है तो यहां पार्किंसन का सिंटम होता है दूसरा सिंटम होता है ड्रेडी काइनेजिया आपकी चाल धीमी हो जाती है आप रोज के भी जो काम करते हैं वहां बहुत धीमे करने दूसरा पार्किंसन्स का मरीज जब चलता है तो वहाँ हाथ नहीं हिलाता मसिल्स में एक रिजिटी आ जाती है कि स्टिफनेस आ जाती है यहाँ भी एक पार्किंसन्स का सिंटम है जो की बहुत इंपॉर्टेंट है इसके अलावा आपका जो writing है आपकी writing capability खत्म होने लगती है आपके हाथ में tremors आने लगते है और आपको लिखने में दिकत होने लगती है अगर यहां सब symptom आप में पाए जा रहे हैं तो आपका आपका जो line है स्वास्त की वो Parkinson's की तरफ मूब कर रही हो सकती है और आपको इसके लिए तुरंची किस्ता को संपर्ख करना चाहिए इसके कारण की जहां तक बात है इसका कारण आपके neurotransmitters होते हैं आपके brain में जब एक उमर होती है तो neurons degenerate होने लगते हैं जब आपके neurons degenerate होते हैं तो उसमें जो neurons dopamine secret करते हैं जो की neurotransmitter होता है जब neuron degenerate होते हैं तो dopamine का secretion कम हो जाता है और जब dopamine का secretion कम हो जाता है तो आप जान लीजे कि आपका action आपका body पे command कम हो जाता है जब brain से ही signal नहीं आएंगे तो आपका command कैसे रहेगा तो यह वही बात है कि आपका यहाँ neurotransmitter disturb करते हैं और आपका signal brain तक brain से आने वाला वो कम हो जाता है और आप Parkinson's की तरब पढ़ते हैं अगर किसी को Parkinson's हो गया तो कोई बात नहीं आप न घपड़ाएं होमियोपैथी में इसको ठीक करने की बहुत कारगर दवाएं हैं दवाएं बताने से पहले हम आपको दो बाते बता दें पहली बात यह साथियों यह दवाएं आपकी जानकारी के लिए होमियोपैथी को आपके इसलिए वीडियो में हम पोटेंसी दवा की बताते रहे तो बहुत से मरीजों के फोन आते रहे वह अपने आप से उस पोटेंसी की दवा बजार से ले आते हैं और उसको लेने लगते हैं और फिर परिशान होते हैं तो हमको फोन करते हैं कि डग सब आपने दवा बताइए हमने लेली से यह हो गया तो हम उसे कहते हैं कि भाई डॉक्टर से बताए विना दवा आपने आज पास किसी कुछर किसक से बताए विना दवा क्यों लिए तो अब जो हम वीडियो बे आगे आपको बताएंगे इसकी पार्किंसन्स डिजीज को ठीक करने की 15 कारगर हुमियो पैठिक दवाये बताएंगे लेकिन हम उसकी पोटेंसी आपको नहीं बताएंगे क्योंकि कई पेशेंट अपने मन से बजार से दवा खरीद के खा रहे हैं और वो अच्छा नहीं है 40 परसेंट को सीधे फायदा मिला जा रहा है बाकी 40 परसेंट भी फायदे में लेकिन 10 परसेंट ऐसे लोग हैं जो गलत पोटेंसी के सेलेक्शन के कारण परिशानी उठा रहे हैं बहराल चलते हैं आपको बताते हैं पार्किंसन्स डिजीज को होमि हूं होमियोपयथी मैं साथी हूं पार्किंस्टन स्कूर्ष टिजीज को करने की सबसे कारण कर नंबर एक गवजainen नहीं हो सकती आप जलसीमियम 30, दो दो बून दिन में तीन बार ले ले अगर आपके वालेंट शेकिंग ओफ हैंड्स है आपके हाथ या पैद पूरी तरह हिल रहे ड्रेमलिंग हो रही है, आप सेंसिटिव है तो आपके लिए जलसीमियम से अच्छी दवा नहीं हो सकती जलसीमियम उस हर व्यक्ति के लिए कारगर है जिसको पार्किंसन्स डिजीज है साथ में उसको प्यास नहीं लगती है उसको डलनेस बनी रहती है, डिजीनेस बनी रहती है ड्राउजीनेस बनी रहती है, वीकनेस बनी रहती है, एक सुस्ती बनी रहती है तो यदि आपको भेंकर तरह से हाथ कापने या पैर कापने के साथ में Parkinson's disease है तो जलसीमियम उसकी drug of choice है आप जलसीमियम दबा को लेकर आप लाप पा सकते हैं फिर एक condition आती है साथियों कि अगर बच्चों को यहां दिकत हो रही है Parkinson's के पहले तो हम दुआ करते हैं किसी को ऐसी दिकत ना हो लेकिन अगर किसी बच्चे को Parkinson's हो रहा है और उसको टुचिंग हो रही है मसिर टुच कर रही है जगां जगां हलकी हलकी सी किचाव आ रहे है ए इंकम मेट इंकम 30 फैर्टी दो दो बूँन दिन में तीन बार यदी वो बच्चा ले लेता है जिसको की मसिल में टुचिंग हो रही है और लिखने में दिकत हो रही है लिख नहीं पाता है ट्रेंडिन्स हो रही है तो इंकम मेटाली कि बच्चों के लिए बहुत अच्छी हो जाती हैं बहुत इस्टेफ हो जाती है उनमें एक अकणन पैदा हो जाती है लोग यहां कण्डिशन आपके सामने हो ती है कि आपके मसल मenne अकणन पैधा हो जाए तो उस सिस्दी से पर तो इस ब्रहां को कोश।िक है आप कॉस्टिकम हिनिमिनाई 30 पावर में दो दो पूंद एदी तीन बार ले लेते हैं तो आप पाएंगे कि आपका पार्किंसन डिजीज ठीक होने की तरह बढ़ गया आपकी मसिल्स की रिजिडिटी खतम हो गई उसमें सौफ्टनेस आ गई और आपका मसिल्स पे कमांड आन जुकि बहुत important है कि praised' साजा जाती है मरीज धीमा चलने लगता है उसका कमांड ऐसा होता है कि वह ब्रेडी काइनीजिया हो जाता है lemon ponrics slow walking करने लगता है करने लगता मसिल्स उसकी च्थी स्फूल काम करती है अगर यहां इस्टिती आप में है तो इसको ठीक करने की बहुत कारगरदवा है Plumbum Metallicum, आप Plumbum Metallicum 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले ले, आप देखेंगे कि आपका यहाँ जो Slowness है, यहाँ ठीक हो गई और आप आराप पा गए, फिर एक condition आती है जो Parkinson's के मरीज को कभी-कभी महसूस होती है कि जिस floor पे वो चल ला है, वो uneven है, वो floor even नहीं है और इस कारण वो नीचे ही देखके चलता है, उसकी आके नीचे जमीन ही देखती रहती है और वो चल ला होता हो, ultimately वो गिर जाता है तो अगर आप किसी को यहाँ sensation लगे, कि floor uneven नहीं है, उबड़ खाबड़ है, उतला नीचा है और उसको Parkinson's disease है और उसको चलने में उससे तकलीफ होती है, तो उसको ठीक करने की, और Parkinson's को ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारण दवा लथाइरस है आप लथाइरस सटाइबस 30 पावर में 2-2 बून दिन में 3 बार ले लें, आप देखेंगे कि आपके यहाँ sensation यहाँ इवन फ्लोर वाला यहाँ भी खतम हो गया और आप चलने से भी गिरने से रुख गए और आपका Parkinson's भी ठीक होने लगा फिर एक condition आती है साथियों कि आपके muscles में spasm होने लगा, आपके heart की muscles में spasm होने लगा और heart में palpitation होने लगा तो अगर यहां कंडिशन आए कि आपके मसल्स में स्पैस मोरा यानि खिचाव हो रहा है और आपके हर्ट में इतना पैल्पेटेशन हो रहा है कि वो पुरे शरीर उससे पैल्पेट होता आपको लग रहा है तो इस सिम्टम को और इसके साथ आपके Parkinson's को ठीक करने की होवियों पैल्पेटी में बहुत कारगर दवा है फाइटो स्टिग्मा आप फाइटो स्टिग्मा 30 पावर में दो दो बून तिन में तीन पाव ले लें आप देखेंगे कि आपका पार्किंसन्स भी ठीक हो गया आपका यह जो हर्ट का पैल्पिटेशन है यहां भी खतम हो गया और आपके मसिल्स में जो स्पैस्म खिचा हो आ में लगी हाथों में तो उसको ठीक करने की होमियोपेटी में बहुत कारगर दवा है और दवा का नाम है मर्ग सॉल आप मर्ग सॉल थर्टी दो दो बून दिन में तीन बार यदी ले ले लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपकी ट्रेमलिंग बिल्कुल खतम हो गई और आप मॉसर ने अच्छाम को अराम मिल गया मर्ग सॉल के संट के सर्दी बहु कि जादा लगती है यह भी में सॉल का स्ट्म है जो पेशेट में पाया जायेगे जिसको मग सॉल की ज़रूरत है फिर एक गता सिम्टम आता है कि पार्किंसस्ण सर्वर्ययर स्म्टम होता हो सै बड़ ठीक करने की होमियोपैती में बहुत कारगर दवा एस्थिनम है एस्थिनियम 30 पावर में दो दूबून दिन में तीन बार यदि आप ले लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपके ट्रेंबलिंग भी खतम हो गई आपके टंग भी स्टेबिल हो गई और आपका पार्किंसन्स भ और साथ में इसी सिम्टम के साथ पार्किंसन्स डिजीज को सई करने की बहुत कारगर दवा है जिनकम मिटैलिकम आप जिनकम मिटैलिकम 30 दो दो बून दिन में तीन बार ले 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 आप देखेंगे कि आपकी जो शेकिंग आफ लेक्स है वो भी खतम हो गया आपके ट्रेब कि का सिम्टम में मरीज बार बार घृर रहा है। वीमबैलेंस जो कि पार्किंसन्स का बहुत इंपर्टिन सुम्टम है शायद अमने इसको सिंटम में नहीं बोला था तर दिखिक दिया बहुत इंपर्टेंट सिंटम है तो उसकी होमियोपरती में ठीक करने की बहुत कारगर दवा है आर्जिंटम नाइट्रिकम आर्जिंटिकम नाइट्रिकम 32 दुबू तिन में 3 बार यदि आप ले लेते हैं तो आप पाएंगे कि आपका गिरना भी बंद हो गया और आपका पार्किंसन्स भी ठीक होने लगा एक कंडिशन आती है साथियों पार्किंसन्स में कि मरीज के शरीर में इचिंग हो रही है मरीज के शरीर में trembling हो रही है और मरीज अपने को छूना भी पसंद नहीं कर रहा है यदि आप Parkinson's के मरीज को छू रहे हैं तो वो परिशान हुआ जा रहा है उसके pain हो रहा है तो अगर यहां condition आपको Parkinson's disease में दिखे तो इस condition को ठीक करने की और इसके मारफत आपको Parkinson's को ठीक करन इस 200 पावर में दो दो बूंद यदि आप तीन में तीन बार ले लेते हैं तो आप देखेंगे कि आपका trembling भी कम हो गई और आपकी जो sensitivity है यहां भी कम हो गई और gradually यह खत्म हो गई फिर एक condition आती है साथियों कि आपके Parkinson's disease है आपको बहुत जादा nervousness है और आपको बहुत ज जोरी है उससे आप faint हो जाते हैं अगर यह condition आपके है तो होमियोपैथी में दवा है इन तीनों condition को एक साथ सही करने की आपकी trembling को आपके Parkinson's disease को यानि की आपकी faintness को और आपकी nervousness को और दवा का नाम है हेलो डर्मा आप हेलो डर्मा थार्टी दो दो बून दिन में तीन बार अगर आप ले लेते हैं Parkinson's disease और इन सिम्टमों से निजात मिले में कतरी देर नहीं लगेगी इससे आपको पूरा लाब मिल जाएगा ये सातियों को दबाएं थी आपको Parkinson's disease को ठीक करने की हमारा ये प्रियास था आपको होमियोपेथी के करीब लाने का अगर आपके मन में कोई query हो तो आप notification panel में लिख के अपना question पूर सकते हैं या फिर हमारे WhatsApp नमबर 94157863809415786380 पर आप WhatsApp कर सकते हैं अपनी query को हमें बड़ी खुशी होगी आपको कारगर जबाब देने में अगर आपको सातियों हमारा ये हमियोपेथी को आपके करीब लाने का प्रियास अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कीजिएगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा इस चैनल को शेयर करिएगा अपने दोस्तों में और बेल नोटिफिकेशन बटन को दबा कर सबसे पहले सबसे नया वीडियो पाते रहिएगा आपका इती देर हमारे साथ रहने के लिए हमारा साथ देने के लिए हमारी बात सुनने के लिए बहुत-बहुत आभाद, बहुत-बहुत साधुबाद, बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत अन्यवाद, बहुत-बहुत, बहुत-बहुत बहुत साधुन